प्रदेश मंदी गजिंदर यादब द्वारव वालमी की इलाकी के पार्थ में रुच्छा रोपन कराया गया आपको बता लिए कि सेवा सप्ता 24 से शुरू आथा और 20 सालिक मनाय जा लिए तो उसी के उप्लक्षे में सेवा सप्ता मनाय जा रहा था अगर बात कर दी जाए प्रदेश मंतरी गजिंदर यादो ने अपने समर्थकों के साथ वाट टू के बालमी की महले में छीपी आले पार्क में फलदार और चायदार ब्रच्छा रोपड की आपको तस्वीर हम दिखा रहे हैं महरूरी लाके की जहांपर निगम पारसत के साथ साथ आपको बता दे परदेश मंतरी गजिंदर यादो ने अपने समर्थकों के साथ ब्रच्छा रोपड की आकई फलदार पौधे जो हैं वो यहां पर लगाएगी आपको बता दें भारती जंता पार्टी की तरफ से लगातार जो है के अंदर जाकर ब्रच्छा रोपड क्या यहां पर कई ऐसे पौधे लगाये गए जो की फलदार हैं लगातार सेवा सप्ता अभ्यान के तैत अलग-अलग कार जो हैं भारती जंता पार्टी के निगम पारसत याकार करता करते हुए नजरार है उसी करम में यह तस्वीर हम आ स्वस्त नहीं होगा तब तक देश कैसे स्वस्त होगा उसी को लेकर यह कार लगातार दिल्ली के महरूई लाके में किया गया सेवस्ता जो हमारा चल रहा है मानी मोदी जी के जनम दिन के उपलक्ष में उसी प्रक्रिया में आज हमने यहां पर रक्षा रोपड किया और जिसमें हमने आम के अमलतास के इमली के शरीफे के संत्रे के आदिव रक्ष लगाए और यह सेवस्ता की प्रक्रिया निरंतर चलत आज जो भारती जंता पार्टी ने मोदी जी के जनम दिन पर सेवा सप्ता चलाया हुआ है तो आज 19 तारिक को जो महरूली वार नंबर दो में छिपी वाला पार्ख है जहां पहले गंदगी के धेर होते थे वही पर निगम पार्षद आरती जी के हाथों द्वारा ये वुरक् टीम है अमन है बादल है मोनू, सोनू, दीपक ये सबी ने मिलकर यहां पर वरक्षर ओपन किया और बड़े बड़े वरक्ष जो बनेंगे फल वाले जो वरक्ष है वो यहां पर लगाए तो पर जो सब्ता अभियान चलाया गया है उसमें गजंदर जी ने वरक्षर ओपन का काम करा है छीपी वाला पार्ट वार्ड नमबर दो महरुली जो आर्टी जी के सोजन्ने से हुआ तो आपने देखा कि किस तरीके से यहां पर ब्रच्छा रोपर्ड किया गया है और यहां पर किस तरीके के फलदार पौधे लगाए गये हैं लोग भी जागरुखों और ब्रच्छा रोपन करें तस्बीर हम आपको दिली के महरोली इलाके की दिखारें जहां पर ये ब्रच्छा रोपन किया गया